हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Apna Food Taste में।
आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चावल से बनने वाले पनीर की रेसिपी, जिसका स्वाद आएगा आपको एकदम पनीर के जैसे। तो इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। मैंने यहाँ पे आधी कटोरी चावल लिए हैं, जो कि 10 मिनट के लिए मैंने भिगो के रखे हुए थे पानी में। चावल आप कोई सब इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में लिए दो मीडियम साइज़ प्याज और एक छुटकू सा प्याज। साथ में लिए हैं मैंने तीन टमाटर और दो हरी मिर्च, एक अदरक और तीन मीडियम साइज़ लिए हैं आलू। सबसे पहले हम क्या करेंगे, गैस पे कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें जो भिगो के चावल रखे हुए थे उसे कढ़ाई में डाल देंगे और इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसमें प्याज, टमाटर, मिर्च और आलू जो हमने काट के रखे हुए थे इन सबको हम चावल के साथ डाल देंगे। सभी सब्जियों को कढ़ाई में डाल देंगे और इसके ऊपर से थोड़ा सा और पानी डालूँगी ताकि ये अच्छे से भीग सके। गैस को कर देंगे ऑन और इसे कर देंगे मीडियम फ्लेम पे और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये फिफ्टी परसेंट ना कुक हो जाए। और ये देखिए चावल और सब्जियाँ फिफ्टी परसेंट कुक हो चुकी हैं। गैस को ऑफ़ कर देंगे और जो सब्जियाँ हमने इसमें डाली थी टमाटर, प्याज और मिर्च और अदरक, इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और चावलों को ठंडा कर लेंगे। अब सबसे पहले टमाटर के छिलके निकाल लेंगे। टमाटर हमने चावल के साथ उबाले थे तो इसलिए जो छिलका है आसानी से निकल जाएगा। अभी प्याज टमाटर गर्म है तो इन्हें थोड़ा ठंडा कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने एक छन्नी ली है। जो चावल हमने उबाले थे उसे छन्नी में डाल देंगे ताकि जो सारा पानी है वो निकल जाए और इसे ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है। मिक्सी जार में हम टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और अदरक को डाल के ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसे बाउल में निकाल लेंगे। और यहाँ पे चावल आलू भी ठंडे हो चुके हैं, इसे भी मिक्सी जार में डाल लेंगे और साथ में इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच नमक और तीन से चार चम्मच दही डालेंगे। साथ में डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप बेसन भी डाल सकते हैं। और साथ में चावलों में डाल दूँगी मैं लहसुन, क्योंकि मैंने लहसुन प्याज टमाटर के साथ नहीं ग्राइंड किया है इसलिए मैं इसे चावल के साथ ग्राइंड करूँगी और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए चावल, आलू और लहसुन हमारे ग्राइंड हो चुके हैं। इसे एक बाउल में निकाल लिया है और इसे करछी से चला लेंगे पाँच मिनट के लिए ताकि जो बैटर है स्मूथ सा बने और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा प्लेट लिया है, उसमें चावल को निकाल लिया है और चम्मच से इसे प्लेन कर लेंगे जिससे कि पनीर बनने में आसानी हो। अब एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और इसमें डालेंगे एक गिलास पानी, साथ में कटोरी में भी डालेंगे पानी और कटोरी को कढ़ाई में रख देंगे और कटोरी के ऊपर जो हमने चावल का पेस्ट बनाया था उसे हम रख देंगे और इसे ढक के रखेंगे पाँच से सात मिनट के लिए। जब तक हमारा पनीर बन के रेडी होता है तब तक हम ग्रेवी बना लेते हैं पनीर के लिए।
दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें तेल डालेंगे चार से पाँच चम्मच और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे खड़े मसाले, एक तेज़पत्ता, दो काली मिर्च, एक लौंग, एक चम्मच जीरा और एक छोटा सा दालचीनी। इन सभी को हम तेल में डाल देंगे और 10 सेकंड के लिए इसे तेल में पका लेंगे। साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और इसे 15 से 20 सेकंड के लिए पका लेंगे। तेल में 15 से 20 सेकंड पकाने के बाद इसमें डालेंगे हम ग्राइंड की हुई प्योरी। टमाटर प्याज की प्योरी को तेल में हम एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे ताकि जो हमारी सब्जी का कलर है बहुत ही अच्छा आए। और जब एक मिनट हो जाए तो इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार और आधी चम्मच डालूँगी Garam masala और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों को तब तक पका लेंगे जब तक कि इसमें तेल सेपरेट ना हो। और ये देखिए मसाला हमारे कितने अच्छे से भुना है और इसमें मैं ऐड करूँगी दही चार से पाँच बड़े चम्मच। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अगर घर पे पड़ी हुई है मलाई तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। और दूसरी तरफ chawal ka paneer ठंडा हो चुका है और आप इसे हाथ से इस तरीके से टच करके देख सकते हैं, जो कि हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। अब चावल की प्लेट को हम पलट लेंगे और इसमें से हम पनीर जो बना रखा था उसे निकाल लेंगे और चाकू से इसकी कटिंग कर लेंगे और इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने चावल का जो पनीर बनाया था उसे प्लेट में निकाल लिया है और दूसरी तरफ हमारा मसाला बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है और इसमें मैंने डाला है पानी एक गिलास। मुझे ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी लग रही थी तो इसलिए मैंने आधी गिलास पानी और डाला है और इसे तब तक पका लेंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए मीडियम फ्लेम पे। ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुका है और अब इसमें ऐड कर देंगे कट किए हुए स्लाइसेस और इन्हें हम ग्रेवी के साथ दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे खुले में।
देखने में लग रही है एकदम पनीर की सब्जी। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने चावल से बनाया है। और ये देखिए पनीर हमारा ग्रेवी के साथ अच्छे से पक चुका है और अब मैं इसमें डालूंगी बारीक चॉप किया हुआ धनिया और इसे करछी से एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ग्रेवी में पनीर को ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे कर दूँगी गैस को ऑफ और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे करते हैं हम सर्व। आप इस रेसिपी को घर पे स्टेप बाय स्टेप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी और नेक्स्ट रेसिपी मैं आपके लिए क्या लेके आऊँ ये भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और इसे कर दिया मैंने हरे धनिया से गार्निश। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।